हेलो एवरीवन, चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। Basic Shiksha विभाग से संबंधित समस्त जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे कि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले आज के वीडियो हम लोग बात करेंगे कि IVRS पोर्टल से जो कॉल्स आ रहे हैं, इस नंबर से जो आपको इसमें शो हो रहा है, तो इस पोर्टल से, इस नंबर से कॉल के दौरान जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो किससे संबंधित पूछे जाते हैं, पहले भी पूछे जाते रहे थे, यदि पूछे जाते हैं तो उसी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते रहेंगे। तो अभी जो हाल ही में मेरे पास भी कॉल आई, अन्य हमारे साथियों के पास, शिक्षक साथियों के पास भी कॉल्स आई, तो उसमें मेरे ख्याल से सिर्फ दो प्रश्न अभी किए गए थे, जिसमें पहला प्रश्न था कि मानव संपदा पोर्टल और दीक्षा एप्प को आपस में मर्ज किया जा रहा है, क्या आप इससे वाकिफ़ हैं, क्या आपको ये जानकारी है? तो इसके लिए आपको हाँ और ना में उत्तर देना था, यानी कि उसी हिसाब से बटन दबानी थी, हाँ के लिए एक, ना के लिए दो, इस तरीके से। और दूसरा प्रश्न ये था कि आपने क्या मानव संपदा पोर्टल और दीक्षा एप्प को आपस में मर्ज कर लिया है, तो इसका भी उत्तर देना था। तो अभी तो ऐसा ही क्वेश्चन सिर्फ दो पूछे गए, लेकिन फिर हम ये भी देखते हैं कि जो पोर्टल से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्योंकि अभी हाल ही में एक ट्रेनिंग्स करवाई गई और वो ट्रेनिंग्स का नाम था इंट्रोडक्शन टू प्रेरणा लक्ष्य, और ये बहुत महत्वपूर्ण भी है कि हर टीचर को ये प्रश्न एकदम ओरल, जो लक्ष्य हैं, प्रेरणा लक्ष्य हैं, वो ओरल आने चाहिए प्रत्येक टीचर को, क्योंकि इन्हें आना इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि इस सत्र से इसी पर पूरा काम होना है। इस सत्र में पूरा पूरा काम इन्हीं प्रश्नों पर होना है, इन्हीं प्रश्नों को बच्चों तक पहुंचाना है, यानी कि जो उनकी दक्षताएं पूरी करनी है, जो लक्ष्य रखे गए हैं 2022 तक पूर्ण करने के लिए, तो वो इन्हीं को पूर्ण करने के लिए लक्ष्य रखे गए हैं। तो इसलिए यदि और भी अन्य कॉल्स भी आते हैं तो प्रश्न जो पूछे जाते हैं, यदि आपने इस प्रशिक्षण को पूरा किया है, किस प्रशिक्षण को, इंट्रोडक्शन टू प्रेरणा लक्ष्य, तो उसमें जो लास्ट का एक टेस्ट होता है छोटा सा, उसमें जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो इन्हीं प्रेरणा लक्ष्य से जो क्विज है उससे प्रश्न पूछे गए थे। तो चलो देखते हैं वो प्रश्न क्या थे। हम वो प्रश्न तो नहीं, लेकिन उन प्रश्नों जहाँ से भी बने हैं उन प्रश्नों को, उस सीरीज को हम लोग देख लेते हैं। तो शुरू करते हैं। तो जो भी प्रश्न यहाँ पे पूछे गए हैं वो प्रेरणा लक्ष्य से संबंधित पूछे जाने की संभावना भी है, और पहले भी ये कॉल्स आते रहे हैं, उनमें भी प्रेरणा लक्ष्य से संबंधित ही प्रश्न पूछे जाते थे। तो ये क्या है, शुरू करते हैं। कक्षा एक से पाँच के बच्चों में गणित और भाषा में अपेक्षित अधिगम स्तर सुनिश्चित करने के लिए मिशन प्रेरणा हेतु एस सी ई आर टी द्वारा, यूनिसेफ द्वारा एवं विशेषज्ञ संस्थाओं के सहयोग से फाउंडेशन लर्निंग गोल्स निर्धारित किए गए हैं, जो संलग्नक ये आपको नीचे दिए गए के रूप में प्रेषित किए जा रहे हैं। छात्रों का ग्रेड वार मूल्यांकन स्वतंत्र बाह्य एजेंसी के माध्यम से निम्नवत किया जाएगा। तो इसमें जब हम लोग वो टेस्ट कर रहे थे प्रशिक्षण वाला, तो उसमें ये प्रश्न आया भी था कि जो प्रेरणा लक्ष्य का मूल्यांकन किया जाएगा वो किसके द्वारा किया जाएगा, तो बाह्य एजेंसी के द्वारा किया जाएगा। इसमें साफ-साफ लिखा है स्वतंत्र बाह्य एजेंसी यानी कि थर्ड पार्टी द्वारा। शुरू करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले भाषा की हम लोग बात करते हैं इसमें, तो भाषा के लिए पांच लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं और गणित के लिए भी पांच लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। भाषा यहाँ पर शब्द इसलिए प्रयोग किया गया है, हिंदी इसलिए प्रयोग नहीं किया गया है क्योंकि जो राज्य हैं अपने कंट्री के अंदर वो अलग-अलग राज्य अलग-अलग भाषाओं का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो लक्ष्य हैं भाषा से संबंधित, वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसमें इन्हें पूर्ण करना है। तो सबसे पहले कक्षा एक की अगर हम बात करें तो कक्षा एक का जो छात्र होगा वो जो निर्धारित सूची टीचर के पास होगी, वो सॉरी जो थर्ड पार्टी होगी जो चेक करेगी, मूल्यांकन करेगी, या आप टीचर के पास भी होगी, तो वो सूची उनको दिखा करके उसमें से यदि पांच शब्दों को सही से पहचान लेता है तो समझिएगा कक्षा एक का बालक आपका निर्धारित लक्ष्य को पूरा करता है। इसी प्रकार से कक्षा दो का बालक जो अनुच्छेद उसको दिए जाएगा उसके लेवल का पढ़ने के लिए, वो 20 शब्द प्रति मिनट की दर से यदि प्रवाहपूर्वक पढ़ता है तो समझिएगा आप कक्षा दो का बालक आपका निर्धारित लक्ष्य को पूरा करता है। और कक्षा तीन की बात करें तो अनुच्छेद को 30 शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से यदि पढ़ लेता है तो समझिए आप कि ये छात्र जो है, बालक है, वो कक्षा तीन के लिए लक्ष्य को निर्धारित उसने प्राप्त कर लिया है। इसके बाद कक्षा चार की बात करें तो जो छोटे अनुच्छेद उसके लेवल के दिए जाएंगे वो 75% प्रश्नों को सही हल कर सकता है। मतलब पहले वो पैरा पढ़ेगा, उसके बाद में 75 प्रश्नों को हल कर लेता है सही सही, यानी कि यदि आपने चार प्रश्न दिए हैं तो उनमें से वो तीन कर ले, यानी कि तीन बटे चार प्रश्न उसे करना आना चाहिए। चार प्रश्न में से तीन उसके सही प्रश्न होने चाहिए, क्योंकि पचहत्तर परसेंट को तीन बटे चार भी लिखा जाता है। अब देखते हैं पांचवा, कक्षा पाँच जो अनुच्छेद, बड़े अनुच्छेद को पढ़कर पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाता है। इसमें भी वही है, अंतर ये है कक्षा चार और पाँच में कि कक्षा चार में छोटा अनुच्छेद दिया जाएगा और कक्षा पाँच में थोड़ा बड़ा अनुच्छेद दिया जाएगा, लेकिन उसके लेवल के ही होंगे क्लास के अनुसार। इसमें भी वही काम है कि चार यदि प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे तो उनमें से तीन के सही उत्तर यदि बच्चा देता है तो वो कक्षा पाँच की निर्धारित दक्षताओं को पूरा कर देता है, यानी कि जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है उसको वो प्राप्त कर लेता है। अब देखते हैं गणित में क्या अंक निर्धारण किया गया है इसका, और उसको हम लोग देखते हैं।
तो ये गणित से संबंधित इसमें भी पांच चीज़ें दी गई हैं, पांच पॉइंट्स हैं, तो इनको आसानी से इनको भी याद रखा जा सकता है। कक्षा एक के लिए जो निर्धारित संख्याएं दी जाएंगी इसमें, और उनमें से पांच संख्याओं को यदि छात्र पहचान लेता है सही से, तो वो छात्र कक्षा एक की निर्धारित दक्षताओं को पूरा कर लेता है। इसके बाद में कक्षा दो की बात करें तो जोड़ एवं घटाना, जो जोड़ और घटाना के प्रश्न इनको दिए जाएंगे हल करने के लिए, वो बिना हासिल वाले होंगे या एक अंक वाले होंगे। उनमें भी क्या होगा, 75% यानी कि 75% प्रश्नों को सही यदि हल कर पाता है तो कक्षा दो का छात्र आपका निर्धारित दक्षताओं को पूर्ण कर रहा है। इसके बाद में बात करते हैं कक्षा तीन की, तो जोड़ घटाना इसमें भी मिलेगा, लेकिन ये हासिल वाले प्रश्न होंगे, 75% प्रश्नों को सही हल कर पाता है, यानी कि चार प्रश्न यदि आपने दिए तो उनमें से तीन सही करता है। इसके बाद में कक्षा चार की अगर हम बात करें तो कक्षा चार का जो छात्र है आपका, वो गुणा के पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाता है। यहाँ पे आप कक्षा चार वाले छात्र को गुणा के प्रश्न देंगे और यदि वो पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को हल करता है तो यहाँ वो अपने लक्ष्य को प्राप्त कर रहा है। और कक्षा पाँच की बात करें तो भाग के पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को यहाँ पे दिया जाएगा और यदि भाग के प्रश्न उसको दिए जाएंगे और उनमें से यदि वो पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को हल करता है तो यहाँ से आप समझिएगा कि आपका जो स्टूडेंट है, आपका जो छात्र है, वो निर्धारित दक्षता या निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त कर रहा है। तो इन जो दस पॉइंट हैं, यदि प्रेरणा लक्ष्य से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछा जाता है तो इन दस पॉइंट से बाहर नहीं जा सकता है। इसलिए इन पॉइंट्स को आप बहुत ध्यान से देख लें। याद करने के लिए चलो एक एक और तरीका देख लेते हैं, बिल्कुल सिंपल। देखो कक्षा एक का जो स्टूडेंट है वो चाहे गणित हो चाहे हिंदी हो, पाँच पाँच की बात की गई है तो बहुत आसान है याद करना। हिंदी है, भाषा है तो पांच शब्द, गणित है तो पांच संख्याएं। इसके बाद में कक्षा दो की बात करें भाषा में तो दो से बीस यानी एक जीरो लगा दो, बीस शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ लेता है। और कक्षा तीन का है तो तीस, इसमें भी एक जीरो लग गई, तीस मिनट प्रति शब्द प्रति मिनट की प्रवाह से पढ़ लेता है। और कक्षा चार और पाँच में कोई खास डिफरेंस नहीं है। कक्षा चार में छोटा अनुच्छेद दिया जाएगा, कक्षा पाँच में बड़ा अनुच्छेद दिया जाएगा, उसमें से प्रश्न पूछे जाएंगे। अगर पचहत्तर प्रतिशत प्रश्न को सही करता है तो वो निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त कर रहा है। इसी प्रकार से अगर गणित में देखें तो जो कक्षा तीन और चार को स्टूडेंट, सॉरी कक्षा दो का स्टूडेंट है वो बिना हासिल के जोड़ घटाना कर ले, और कक्षा जो तीन का होगा वो हासिल वाले जोड़ घटाना कर ले, कक्षा चार वाला गुणा कर ले और कक्षा पाँच वाला भाग कर ले। तो इनमें सब में क्या है, पचहत्तर प्रतिशत मानक रखा गया।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो समझ में आया होगा और जो प्रश्न यदि इससे संबंधित कोई भी बनता है तो आप प्रश्न सॉल्व कर पाएंगे। साथ ही यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाएं, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सकें सबसे पहले।